जिया टास्क जीत गई है। हालांकि जिया की जीत से ज़्यादा ये घर वालों की हार है जो जिया को हरा नहीं पाए। तीन घंटे का समय मिला था और ये लोग कुछ नहीं कर पाए। एक बात तो तय है कि जिस तरीके से जिया ने इस टास्क को किया है वो वाकई काफ़ी शानदार है। वो पहले से ही इस बात को लेकर काफ़ी कॉन्फिडेंट थी कि कुछ भी हो जाए मैं इस कुर्सी से हटने वाली नहीं हूँ। टॉर्चर तो बहुत सारे करने की कोशिश की गई, लेकिन यहाँ पर घर वाले दो टीम में डिवाइड दिखे, जहाँ एक तरफ कुछ लोग इस बात को कह रहे थे कि इस तरीके का टॉर्चर करके हमें किसी तरह की कोई कैप्टनसी नहीं चाहिए, वहीं दूसरी ओर हम आपको बता दें कि मनीषा अंत तक लगी रही। यहाँ तक कि बेबिका ने भी बहुत कोशिश की, पर जिया को हराना पॉसिबल नहीं था। अविनाश और फुकरा ने तो टास्क के आधे में ही हार मान ली, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि इस तरीके का टॉर्चर कैसे करें। और जिया ने भी जिस तरीके से विक्टिम कार्ड खेला उसके बाद फुकरा डर गए। उसे लगा कि ऐसा ना हो कि वाकई में ये लड़की है और विक्टिम कार्ड खेले और सब कुछ उसकी इमेज पर आ जाए। तो घर के अंदर आज जिया की जीत से ज़्यादा घर वालों की हार हुई है। और जिया इस टास्क को जीत तो गई है, लेकिन हम आपको बता दें कि बिग बॉस ने ये साफ कहा है कि अगर अब घर के अंदर अगर कैप्टन नहीं बदला है तो फिर नॉमिनेशन में भी कोई भी बदलाव नहीं। फुकरा और जिया को छोड़कर सारा घर नॉमिनेटेड है। अब देखना होगा कि इस हफ्ते किसका पत्ता जो है इस घर से कटता है। आपको क्या लगता है इस टास्क के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएं।